Lion Light Creative Studio Creative Videos साथ ही अत्ता सबस्क्राइब करा Lion Light Creative Studio आनि हो, हिजवलची घंती दावाला अजीपात विस्रूनका मैं आप सभी का बहुत आभरी हूँ कि आप यहाँ उपस्तित हैं और मुझे आप से समवाद करने का बाद करने का थोड़ा सा मैं मिल रहा है और एक बहुत गंभीर विशय पर गोरक्षा या गोहत्या बंदी इस विशय पर मुझे आपसे कुछ ऐसी बाते कहनी हैं जो शायद आपने पहले कभी सुनी न हो पढ़ी भी न हो पिछले कई वर्षों से मैं भारत देश की कुछ समस्याओं पर अभिहास कर रहा हूँ उन में से ये एक समस्या है जो गोहत्या की है गोहत्या की समस्या इतनी बड़ी है हमारे भारत देश में कि हर साल दो कोटी पचास लाख गाय का कतल इस देश में होता जाए और दो कोटी पचास लाख गाय और गोवंश का कतल करने के लिए तीन हजार छेसो कतल खाने इस देश में चलते हैं भारत सरकार के रजिस्ट्रेशन से चलने वाले ये कतल खाने तीन हजार छेसो के आसपास हैं बिना रजिस्ट्रेशन चलने वाले जो कतल खाने हैं, उनकी कोई माहिती सरकार के पास नहीं है, एक बार मैंने भारत सरकार के क्रशी मंत्राले को, जिसके अधीन में पशु मंत्राले भी आता है, पशुधन विभाग आता है, उनको एक खत लिखा था, पत्र लिखा था, और उनको ये पूछा था, कि जो रेजिस्टर्ड कतल खाने हैं, जिनका सरकार ने अनुमती पत्र दिया है, उनकी संख्या 3,600 है, अन्रेजिस्टर्ड कितने हैं, तो उनका हमने आज तक गिंती नहीं किया है, लेकिन हमारा अनुमान है, कि 36,000 कतल खाने अन्रेजिस्टर्ड है, 36,000 कतल खानों में प्रतिवर्ष 2 कोटी 50 लाख गाए और गोवंच का कतल हो रहा है इस कतल में से 72 लाख मीटर टन मास उत्वन होता है और ये मास भारत देश से बाहर दूसरे देशों में निरियात किया जाता है सबसे ज़्यादा भारत के गाए और गोवंच का मास अमेरिका भेजा जाता है दूसरे नंबर पर यूरोप के देशों में भेजा जाता है और थोड़ा कुछ बच जाता है तो अरब देशों में चला जाता है भारत की गाए कामास अमरी की लोग सबसे ज़्यादा खाते यूरोप के लोग भी भारत की गाए कामास खाना पसंद करते उसके बारे में थोड़ा मैंने अभ्यास किया कि ये अमरी की लोग अपने देश की गाए कामास क्यों नहीं खाते भारत की गाय का मास क्यों खाते यूरोब में भी गाय होती है वो अपनी गाय का मास क्यों नहीं खाते तो पता ये चला कि यूरोब और अमेरिका की जो गाय है उसको कई गंभीर बीमारिया है और उन में से एक बीमारी का नाम है मैट काउ डिसीज इस बीमारी में क्या होता है कि गाय का सिर्व का जो सींग होता है हॉर्न उसमें गाव हो जाते हैं पस पड़ जाता है और गाय के जो पैर होते हैं उसमें भी गाव हो जाता है पस पड़ जाता है तो सामनी रूप से अमेरिका और यूरोप की गायों को ये बीमारी रहती है और इस बीमारी का मास मने इस बीमारी से प्रभावित गाय का मास कोई खाए तो कोई व्यक्ति को इससे भी ज़्यादा गंभीर बीमारी होने के शक्किता है इसलिए यूरोप और अमेरिका के लोग आज पिल अपने देश की गाय का मास कम खाते हैं भारत की गाय के मास की उन्हें ज़्यादा डिमांड है कारण क्या है भारत की गायों को ये बीमारी नहीं होती है मैंने इस विशेफर थोड़ा और अब भ्यास किया कि भारत की गाये में ऐसी क्या विशेष्टा है जिसको ये बीमारी नहीं है और अंग्रेजी गाये में क्या तकलीफ है यूरोपियन अमेरिकन गाये में क्या है जो ये बीमारी ज़्यादा है तो पता चला कि यूरोपियन और अमेरिकन गाये को भी मासाहरी भोजन कराया जाता है और गाये मूलत है शाकाहरी प्राणी है तो शाकाहरी प्राणी को अगर मासाहरी भोजन कराओ तो कुछ ना कुछ तो उसके साइड इफेक्ट्स आएंगे वो यही है आपके मन में प्रशना आएगा कि ये यूरोप और अमेरिका वासी क्यों गाये को मासाहरी भोजन कराते ये मैंने उनके यहाँ प्रशन एक बार पूछा यूरोप में गाये पालन करने वाले जो संस्थाएं है उनको जब मैंने इमेल किये और उनसे पूछा कि आप इनको मास क्यों खिलाते हो गाय को तो कहते हैं मास बढ़ाने के लिए मास खिलाते हैं गाय के शरीर में मास की मात्रा और ज़्यादा बढ़े इसके लिए मास खिलाते हैं और मुझे पहली बार पता चला मेरे जीवन में कि यूरोप की सभी गाय मास के लिए ही पाली जाती है दूद उनके लिए secondary product है दूद पीने की यूरोप और अमेरिका में कोई परंपरा नहीं है वो दूद पीना जादा पसंद भी नहीं करते है लेकिन मास खाना पसंद करते हैं तो गाय को वहां मास के लिए पाला जाता है और इसलिए गाय को पिछले 50 साल में इतना मूटा बना दिया है उन्होंने कि वो अभी भैस से भी जादा पत्तर हो गई है यूरोप और अमेरिका की जो जरसी गाय है होलिस्टियन है फ्रीजियन है जो उनकी प्रजातियां है वो सभी बहुती विचित्र किसम की है उनमें गाय का कोई भी गुण नहीं बचाए जितने दुरगुण भैस में होते हैं वो सब जरसी गाय में दिखाई देते जैसे उधारण के लिए जरसी गाय को अपने बच्चे से कोई लगाओ नहीं होता और जरसी गाय अपने बच्चे को कभी पहचानती भी नहीं है कई बार ऐसा होता है कि जरसी गाय का बच्चा किसी दूसरी जरसी गाय के साथ चला जाए तो उसको कोई तकलीफ नहीं है लेकिन भारत की जो देशी गाया है न वो अपने बच्चे से इतना लगाव रखती है इतना प्रेम करती है कि अगर उस बच्चे को किसी ने बुरी आँख से भी देखा तो मार डालने के लिए तैयार हो जाते है और भारती गाय की सबसे बड़ी विशिष्टा यह है कि लाखों की भीड में वो अपने बच्चे को पहचान लेती है और लाखों की भीड में उसका बच्चा अपनी आई को पहचान लेता है जरसी गाय कभी भी पैदल नहीं चल पाती है चलाने की कोश़श करो तो बैठ जाती लेकिन भारतिय गाई की ये विशेष्टा है कि कितने भी उँचे पहाड पर उसको चड़ा दो वो चड़ते चली जाती अगर कभी आपको मौका मिले तो हिमाले की परिक्रमा करिए हिमाले परिवरत पर जितनी उँचाई तक मनुष्च जा सकता है उतनी उँचाई तक आपको देशी गाई मिलेगी गंगोत्री जाईए, जंगोत्री जाईए, बद्रिनाथ जाईए, केदारनाथ जाईए ये चारों तीर्थों को अगर आप यात्रा करें तो हमाले की परिक्रमा लगबग हो जाएगी आपको हर जगे देशी गाय मिले भी जो आठ हजार फिट, नौ हजार फिट, दस हजार फिट की उचाई तक आराम से चली जाती है कोई तकलीफ ने लेकिन जर्सी गाय को दस फिट भी उपर चड़ाना पड़े तो उसको तकलीफ आ जाती है जर्सी गाय का पूरा का पूरा सुभाव बहस के जैसा है अगर सड़क पर कहीं बहस खड़ी हो, सामने से ट्रक आता हो, पीछे से बस आती हो, कितना भी हॉर्ण बजाए, वो हटती नहीं क्योंकि हटने के लिए जो आई-क्यू चाहिए, वो उसमें नहीं है ठीक ऐसा ही जर्सी गाय में होता है जर्सी गाय सड़क पर खड़ी हो कितना भी हॉर्ण बजाओ वो भी नहीं हटती सामन रूप से ये जो जर्सी गाय है इसके बारे में यूरोप के लोग ऐसा मानते है कि इसको विक्सित किया गया है डूकर के जीन से सुर के जीन से विक्सित किया गया है और इसमे जितनी भी जरसी गाए है यूरोप और अमेरिका में आपको सुनकर आश्वर होगा कि इनका जो वंश बढ़ाया गया है वो सब आर्टी, फीशिल इंसेमिनेशन से बढ़ाया गया है सबका और आप जानते हैं कि Artificial Insemination में ये गुद्जाइश है कि आप चाहें तो गोडे का जीन्स उसमें डाल दें आप चाहें तो डूकर का डाल दें कुछ और जानवरों का भी डाल सकते और Artificial Insemination से ही उसको गर्ववदी बनाया जाता है ये उनके यहाँ पिछले 50 साल से चल के आता है यूरोप और अमेरिका के जो भोजन पिश्वेशक यह है nutritional experts जिनको माना जाता है तो सभी कहते हैं कि अपनी गाय मने यूरोप और अमेरिका की जर्सी गाय का भोजन अगर करें तो 15 से 20 साल में cancer होने के शक्यता diabetes तो सबसे जल्दी होता है arthritis, rheumatid arthritis, osteoarthritis, asthma, bronchial asthma ऐसे 48 रोग होने की सबसे ज़्यादा संभावना है यूरोप और अमेरिका की गाय का मास खाओ तो तो अब वहाँ पर एक अभियान चल रहा है यूरोप और अमेरिका में वो अभियान यही है कि उनके देश में जो गाय है उसका मास कम से कम उप्योग करो और भारत जैसे देश में जो सुरक्षित गाय है इसका मास ज़्यादा से ज़्यादा खरीदो तो भारत सरकार के साथ European Commission ने और अमेरिका ने Agreement Sign किया हुआ है उस Agreement के साथ हर साल हमारी सरकार 72 लाख मीटरिक टनमास यहां से गाय और गोवंच का भेजती है और उसके लिए ढ़ाई करोड गाय को हर साल इस देश में कट जाना पड़ता है यह जो समस्या है हमारे देश में गोहत्या की यह आजादी के बाद पैदा हुई है ऐसा नहीं है यह आजादी के पूर्व की समस्या आजादी जब हमें मिली 15 अगस 1947 को तो महात्मा गांदी जीवित थे और महात्मा गांदी के सामने अंग्रेजों की सरकार ने एक प्रस्ताव लाया था वो प्रस्ताव यह था गांदी जी को पूछा गया था मांट बेटन ने उनको एक चिठी वेजी थी और यह कहा था कि बापू आप बार बार कहते हो कि गोहत्या बंद होनी चाहिए गोरक्षा होनी चाहिए और अंग्रेजों की सरकार बड़े पहमाने पर गाय का कतल करती थी तो गांदी जी ने बार बार कहा कि यह गाय का कतल बंद होना चाहिए गोरक्षा होनी चाहिए तो मांट बेटन ने गांदी जी को पत्र लिखा और कहा कि अगर आप बोलो आजादी और गोरक्षा में से क्या चाहिए आपको आजादी चाहिए या गोरक्षा चाहिए दोनों में से कोई एक चुनाव आप करो तो गार्दीजी ने पत्र का उत्तर दिया कि देखो अगर अंग्रेजों की यही कोई शर्त है कि आजादी और गोरक्षा में से कोई एक चीज चाहिए तो मैं गोरक्षा पसंद करूँगा और गाय की रक्षा हो गई तो आजादी तो फिर आपसे में ले ही लोगा उसके लिए आपकी दया नहीं चाहिए बस आपकी दया गाय पर चाहिए कि आप गाय का कतल बंद कर दो जिस समय ये घटना घटित होई उसी समय गांदी जी के बारे में अंग्रेजों के एक खफार में एक लंबा आर्टिल छपा गांदी जी ने उसका जवाब दिया और गांदी जी ने कहा कि मैं भारत में चाहता हूं कि एक भी गाय का कतल नहीं होना चाहिए और अंग्रेजों की सरकार ने साड़े तीन सो कतल खाने खोले हुए है और हर दिन इन में पचास हजार से ज़्यादा गाय कटती है और ये सारी की सारी गाय का मास अंग्रेजों की पुलिस और अंग्रेजों की सेना खाती है जो बच जाता है उसे इंग्लेंड भेज दिया जाता है मेरे देश में अगर गाई की हत्या होती है तो मैं मानता हूँ कि वो सबसे जगन्य अपराद है जो हो रहा है उस पत्र में गांधी जुने बहुत लंबी-लंबी कई बात लिए की उन्हेंने कहा कि भारत में गाई अर्थव्यवस्था का केंद्र है और संस्कृति का आधार है बिना गाई के भारत की संस्कृति की कलपना नहीं हो सकती और बिना गाई के भारत की अर्थव्यवस्था नहीं चल सकती भारत की अर्थव्यवस्था करशी प्रधान है और गाई करशी का मूल आधार है इसलिए मैं चाहता हूँ कि गाये की हत्यात अत्काल बंद होनी चाहिए और अगर अंग्रेजों की सरकार मुझे ये आप्शन दे रही है कि आजादी और गोहर रक्षा इन दोनों में से कोई चीज आप चुन लो तो मैं गोरक्षा पसंद करूँगा और एक बार भारत की गाये बच जाए तो आगे तो आजादी हम ले लेंगे बात में गांदी जी ने लखा कि अगर अंग्रेज चले जाएं भारत छोड़कर और भारत की सरकार भारत में आ जाए तो सबसे पहला कानून भारत में गोरक्षा का ही बनेगा ये मैं भारत वासियों को बाइदा करता अब गांदी जी का ये पत्र अखवारों में छपा भारत के अखवारों में भी बहुत जोरदार छपा और ये जो पत्र छपा गांदी जी का भारत के अखवारों में खासकर हिंदुस्तान टाइम्स ने फ्रंट पेज पर इसको छापा ये सब घटना 1946 के आसपास किये दिसंबर के महीने की तो गांदी जी को बहुत सारे लोगों ने पूछना शुरू किया खासकर अंग्रेज होने कि आप गाये के लिए इतने क्यों परिशान है तो गांदी जी ने सबसे emotional statement किया शायद उनके जीवन का इससे ज़्यादा emotional statement नहीं था उन्हों ने का अंग्रेज चाहें तो मेरी हत्या कर दे लेकिन गाये को छोड़ दे अगर अंग्रेजों को ऐसा लगता है कि गांदी के हत्या करके उनके मन को संतोश होता है तो वो बेशक मेरी हत्या करें लेकिन गाये को छोड़ दे क्योंकि ये गाये हमारी संस्कृती का अधार है अर्थ व्यवस्था का अधार है गांदी जी ने जब ये कहा कि भारत में आजादी आएगी और सरकार बनेगी तो सबसे पहला कानून गोहत्याबंदी का ही होगा गांदी जी चले गए तीस जनवरी और तालीस को उनकी अत्या हो गए उसके बाद इस देश की संसद में उन्नी सो बावन में ये बात आई कि गोरक्षा का कानून बनना चाहिए गांदी जी के आत्मा को शर्दानजली यही हो की तो गांदी जी के सबसे परम प्रिय शिष्ष पंड जवारला नहरूप संसद में खड़े हुए उन्नोंने का ठीक है अगर गोरक्षा का कानून बनना चाहिए तो इस पे प्रस्ताव आना चाहिए तो संसद में एक संसद हुआ करते थे उनका नाम था महावीर त्यागी कुवारी समाजी थे और हर बार सोनी पत्स से चुनाओ लड़के जीते वो बारत की संसद में सबसे पहला चुनाओ 1952 में हुआ और बहुत भयंकर बोटों से जीत के आये थे वो कॉंग्रेस में शामिल नहीं हुए किसी भी पक्ष में सामिल नहीं हुए वो निर्दल ये चुनाओ लड़ते थे तो महावीर त्यागी ने का ठीक है मैं मेरे नाम से प्रस्ताव लाने की तैयारी करता हूँ उन्होंने प्रस्ताव लाया उस पर बहस हुई बहस के बाद ये तैय किया गया कि वोट किया जाए इस पर तो जब वोट करने का दिन आया तो नहरू जी ने एक वयान दिया जो लोग सभा के रिकॉर्ड पर है आप चाहें तो रिकॉर्ड में पढ़ सकते नहरू जी ने कहा कि अगर आज ये प्रस्ताव पारित हुआ तो मैं शाम को इस्तीफा दे दोगा अगर ये प्रस्ताव पारित हुआ तो मैं शाम को इस्तीफा दे दोगा मतलब गोरक्षा अगर हो गई इस देश में तो मैं प्रधान मंत्री नहीं रहूंगा परिणाम क्या हुआ? परिणाम यह हुआ कि जो कॉंग्रेसी नेता गोरकशा के समर्थन में संसत में भाशन करे और गोरकशा के समर्थन में वोट डालने को तैयार हुए नहरू जी का ये वाक के सुनते ही सब पलट गए क्योंकि उस जमानी में क्या होता था? नहरू जी अगर छोड़ दें पद तो फिर क्या होगा सरदार पटेल की तब तक सुर्गवास हो चुका था 1950 में तो नहरू जी अकेले नेता रह गए थे कॉंग्रेस में कॉंग्रेस यों को ऐसा लगता था नहरू इस इंडिया, इंडिया इस नहरू भारत है तो नहरू है, नहरू है तो भारत है और ये नारे बहुत बार लगाएगा इस तेश कई बार ये भी कहा गया इंडिया इस इंदिरा इंदिरा इस इंडिया शायद इनकी सुभाव ऐसी है कॉंग्रेसियों की तो इन्होंने कहा कि नहरू जी ने इस्तीफा दिया तो हम तो फिर गए तो इतना हंगामा किया संसद में कि वोट ही नहीं हुआ और अगले दिन महावीर त्यागी को मजबूर कर दिया और वो प्रस्ताओ वापस लेना पड़ा महावीर त्यागी ने प्रस्ताओ वापस लेते समय भाशन किया और वो बहुत ही जोरदार भाशन है वो भी लोग सवा के रिकॉर्ट्स में हैं। उसमें उन्होंने कहा कि मिस्टर नहरू, पंडित नहरू, मैं आपको याद दिलाता हूँ कि आप महात्मा गांदी के परंप्रिय शुष्य हैं। गांदी जी ने वाइदा किया था कि आजादी मिलने के बाद पहली सरकार बनेगी तो सबसे पहला कानून गुरक्षा का बनेगा। अब आप भी उस से हट रहे हैं। तो हम कैसे मानें कि आप गांदी जी के शुष्य हैं। इससे भी आगे कहा कि नहरू जी मैं आपको आपके पुराने भाशनों की याद दिलाता हूँ जो आपने अलगलग समय पर अलगलग जगे दिये हैं। और हर जगे आपने एकी बात कही है कि मैं जे किसी कतल खाने के सामने से गुजरना पड़े तो घिन आती है और अंदर से आत्मा द्रूह करती है। ये कतल खाने ततकाल बंद हों ये आपने कितनी बार कहा है। लेकिन जब समय आया कानून बनाने का और गो हत्या रोकने का तो आप पीछे हट रहें नहरु जी ने उनके इन सब बातों का कोड़ उत्तर नहीं दिया उसके बाद क्या हुआ बात आई गई हो गई प्रस्ताव पारित नहीं हुआ थोड़े दिन के बाद सन 1956 में नहरु जी ने एक चिठ्थी लिखी सबी मुख्यमंत्रियों को भारत के मुख्यमंत्रियों को और उसका पहला पैराग्राफ मैं आपको पढ़के सुनाता हूं अंग्रेजी मैं लिखी लेकिन मैं हिंदी में बताता हूं वो लिख रहे हैं मुख्यमंत्रियों को कि देखिए अगर हमने गाय का कतल बंद करा दिया तो भारत में आने वाली विदेशी मुद्रा बहुत कम हो जाएगी और गाय ही एक ऐसी जीव है जो इस समय हमको सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा दे रही है और गाय का कतल करके जो मास है वो बहुत महगा हम बेचते हैं और इस गाय के शरीर से निकला हुआ जो चमड़ा है ये भी बहुत बड़े पहमाने पर हम निर्याद करते हैं और गाय को कतल करके जो चमड़ा उतारा जाता है वो बहुत ही सौफ्ट होता है और यूरोप और अमेरिका के नागरिकों को सौफ्ट जूते और चपल पहनने की आदत है तो हम क्यों इसको निर्याद बंद करें मैं आप सभी को अपील करता हूँ कि आप अपने अपने राज्यों में गाय का कतल बढ़ाने के लिए अगर कुछ कर सकें तो जरूर करें ये नहरू जी की चिठ्ठी है और ये भी रिकॉर्ड में है अब नहरू जी का कौन सा सौरूप सही था और कौन सा गलत ये अभी फैसला करने का समय है मैं मानता हूँ कि आ गया है जब वो गायदी जी के साथ मंच पर खड़े होके भाशन करते हैं तो कहते हैं मैं कतल खाने के सामने से गुजरता हूँ तो आत्मा चीतकार करती है और मैं चाहता हूँ कि सारे कतल खाने बंद हो और जब वो प्रधान मंतरी बंते हैं मुख्य मंत्रियों को चिठी लिख रहे हैं कि गाय का कतल बंद मत करो क्योंकि इससे विदेशी मुद्रा मिलती है उस पत्र का सबसे अंतिम बाग के बहुत खतरनाक है उसमें नहरू जी लिख रहे हैं कि मान लो हमने गाय की हत्या बंद करा दी और गोरक्षा होने लगी तो सारी दुनिया हम पर हसेगी कि हम भारत को अठारवी शताब्दी में लेके जा रहे हैं अर्थाथ नहरू जी को ये लगता था कि गाय का कतल होने से देश 21 वी शताब्दी की ओर जाएगा और गो रक्षा होने से अठारवी शताब्दी में चला जाए ये पत्र पढ़कर मैं बहुत बिचलित हुआ हमारे एक बहुत अच्छे मित्र हैं उनका नाम है रवी राय लोग सभा के अध्यप्ष रह चुके उनकी मदद से ये पत्र मुझे मिला पार्लिमेंट की लाइप्रेडी से अब मैं तो कोई MP नहीं हूँ पार्लिमेंट में जाने ही सकता लाइप्रेडी में भी नहीं जा सकता लेकिन एक दिन रवी राय जी को मैंने का कि आप निकलवा दीजे मुझे जरा पढ़ना है इसकी फोटो कापी भी रखनी है कभी भविश्य में काम आए और वो फाइल भी देखनी है जिसमें नहरूजी का नोट है तो उन्होंने बिचारे ने बड़ी मदद की और ये सब निकलवा दिया ये पढ़के मैं बहुत परिशान हूँ और मैंने ये जानने की कोशिश की कि आखिर नहरूजी के जीवन में वो कौन सी बात थी जिसके कारण वो गोहत्या को चालू रखना चाहते थे पत्र में वो लिख रहा है कि इससे विदेशी मुद्रा मिलती है तो क्या सिर्फ विदेशी मुद्रा ही ये बड़ा प्रशन था या इसके पीछे भी कुछ और था मेरा एक व्यक्तिरत मानना है वो गलत भी हो सकता है कि व्यक्ति अपने साथजनिक जीवन में जो कुछ भी करता है उसकी जड़ उसके निजी जीवन में जरूर होती है वो भारत का प्रधान मंत्री हो राश्ट्रपती हो देश के किसी सम्वेधानिक पद पर बैठा हुआ हो या कोई संत हो महंत हो साधू हो प्रोफेसर हो इंजिनियर हो डॉक्टर हो या साधरन किसान हो मजदूर हो कोई भी व्यक्ति हो अगर वो सारजनिक जीवन में कुछ कर रहा है तो उसकी जड़ें उसके निजी जीवन में जरूर होती है पब्लिक लाइफ में व्यक्ति जिस तरह से विवहार करता है उसका रिफ्लेक्शन उसके प्राइवेट लाइफ से निकलता है माने नहरू जी की प्राइवेट लाइफ में क्या था जो गाय की अत्या के लिए वो इतने परिशान और इसके लिए मैंने बहुत प्रयास किया उनके निजी जीवन के बारे में प्राइवेट लाइफ के बारे में बहुत दस्ता भेज मैंने इकठे किया कम जगम 500 से ज़्यादा अभी मेरे पास है तो पता चला कि नहरूजी स्वयम गाय का मास खाते थे इसके पहले मुझे इतना तो मालूम था कि नहरूजी शराब पीते हैं और ये भी मालूम था कि चेन स्वोकर हैं दिन में 60-70 सिगरेट पीते और भी बहुत कुछ मालूम था उनके चरित्र के बारे में लेकिन ये पहली बार पता चला कि वो गाय का मास खिकाते हैं और उनके गाय के मास के भोजन को बना कर तैयार करके लंच के रूप में भिजवाने का काम दिल्ली का वो होटल करता रहा जहां अभी थोड़े दिन पहले जौर्ज भुश रोका और नहरू जी का एक लंच का खर्चा उस जमाने में 13,000 रुपए होता था जिस पर भारत के एक समाजवादी नेदाने बड़ी कड़क टिपड़ी की थी राम मनोहर लोहिया उन्होंने संसद में एक दिन बहुत जोरदार भाशन दिया था कि नहरू तुमारा एक समय का भोजन का खर्च 13,000 रुपए है और भारत के 14 करोड़ लोगों को दो समय खाने को रोटी नहीं तुमको शरम नहीं आती उस जमाने में संसद में लोहिया जी एक व्यक्ती थे जो नहरू जी को इस तरह से बोल पाते थे बाकी तो सब नहरू के आगे पीछे दुम हिला के गुमते रहते तो जब ये दस्तावेज मिल गए तो मैं समझ गया कि नहरू जी के मन में गाय के प्रती जो प्रेम था वो दिखावे का था गांदी जी को प्रभावित करने के लिए था और भारत का प्रधान मंत्री बनने के लिए था एक बार प्रधान मंत्री बन गए अब तो कोई कष्ट नहीं है कोई रोकने वाला नहीं कोई टोकने वाला नहीं सरदार पटेल की मृत्यू के बाद तो कोई नहीं उनके सामने चुनोती देने वाला तो उनका असली रूप पूरे देश के सामने आया और ये जितनी बाते मैंने आप से कही है ये सब भारत की लोग सभा के रिकॉर्ड्स पर मौजूद है कभी इतिहास लिखा जाए तो ये सब उसमें आ जाए तो हम समझ सकते हैं कि नहरूजी से कोई अपेक्षा नहीं कि वो गाय की रक्षा करने के लिए कुछ करें फिर मैंने सोचा नहरूजी के बादवालों को क्या हुआ उनका तो समझ में आ गया चलो ठीक बाद में इतने प्रधान मंत्रिय आये उनका क्या हुआ उन्होंने क्यों नहीं कानून बनाया गोरक्षा का क्योंकि गोरक्षा का कानून बनाने की बाद 1947 से चल रही है जिस दिन आजादी मिली उस दिन से चल रही है और अपसंद 2006 आ चुका है लगबख 60 वर्ष पूरे होने जा रहे है तो बाद के प्रधान मंत्रियों ने क्या किया तो वो रिकॉर्ड देखना शुरू किया तो पता चला कि एक बार शरी लाल बहादुर शास्त्री ने और एक बार शरी मुरार जी देसाई ने पूरी इमानदारी से कोशिश की थी लेकिन उसमें कामयाब नहीं हो पाई फुरार जी भाई ने जब ये कानून बनाने का तै किया तब तक देर हो गया और उनकी सरकार गिर गई या मैं सोचू दूसरे तरीके से कि उनकी सरकार गिरा दी गई क्योंकि उनकी सरकार को गिराने के पीछे जो तर्क था वो हमारी गले आज तक नहीं उतरता